स्वागत है आपका Today Current Affairs में शुरू करते हैं आज का प्रश्ण भारत ने किस बीमारी को आधिकारिक रूप से समाप्त कर दिया है भारत ने सारवजनिक स्वास्थे समस्या के रूप में ट्रेकोमा को समाप्त कर दिया है विश्व स्वास्थे संगतन को द्वारा घोशत इस उपलब्धी को प्राप्त करने वाला दक्षन पूर्वेशियाक शेत्र का तीसरा देश बन गया है यह एक संप्रामिक बीमारी है जिसका अगर तैसमेर पर उप्चार ना किया जाए तो यह अंधा भी कर सकती है प्ले, कुष्ट, रोग और पोलियों के बाद भारत ट्रेकोमा को भी देश से पूरी तरह से खत्म करने में सफ़ग रहा है इस उपलब्धी पर डबली वेचो में भी भारत की तारीफ करते हुए प्रशस्ती पत्र देकर सम्मानित किया है अगला प्राश्ट, प्रोटीन संरचना अनुसंधान में सफलताओं के लिए रसायन वियान में 2024 का नोबेल पुरस्कार किसने जीता? A. रोजर पेंरोग्स, ग्वेंगोर्ट, जैनेजिल और अन्विया गेंज B. डेविद बेकर, जॉन जंपर और डैमिस हस्बिस C. फ्रांसिस अर्लोड, जॉन, स्मिथ और ग्रेगरी विंटर D. जैनिफर डूडना और इमेनुएल चार्पैंटिय आंसर B. डेविद बेकर, जॉन जंपर और डैमिस हस्बिस Explanation डेविद बेकर, जॉन जंपर और डैमिस हस्बिस को प्रोटीन संवचना अनुसंधान में उनके अभूपुल योगदान के लिए रसायन विज्यान में 2024 का नोबेल पुरसकार दिया गया इस तक्नीक का उप्योग प्रोटीन की संवचना में बदलाव कर नए गुन वाले प्रोटीन बनाने में किया जाता है नए प्रकार के प्रोटीन दवाईयों और वैक्सीन के विकास में सहायक होते हैं अगला प्राश सहित्य में 2024 का नोबेल पुरसकार किसे प्रदान किया गया सहित्य में 2024 का नोबेल पुरसकार दक्षन कोरिया एलेखिका हान कान को उनके शक्तिशाली काव्य गग्य के लिए द्या गया जो एतिहासे काधातों को संबोधित करता है और मानब जीवन की नाजुक्ता को उजाबित करता है। अगला प्राश्न किसे श्रीलनकाई क्रिकेट टीम का मुख्य कोच बनाया गया है। A. सनत जैसूर्या B. महिला जैवर्धने C. राहुल द्रवु D. अजय जडेजा A. सनत जैसूर्या Explanation श्रीलनकाई क्रिकेट बोड ने पूल क्रिकेटर सनत जैसूर्या को टीम का हीड कोच नियुक्त किया है। जैसूर्या पिछले कुछ समय से टीम के साथ ही है। वोई टीम के साथ अंतरिम कोच के तौर पर जुने हुए थे। वोई इस पद पर एक अक्टूबर 2024 से 31 मार्च 2026 तक रहेंगे। अगला प्राश 21 में आसियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहा किया जाएगा। A. कोलंबू B. मुंबई C. लाओ 21 में आसियान भारत शिखर सम्मेलन 10 अक्टूबर 2024 को लाओ पीडियार के वियनतियाने में आयोजित किया गया। भारत की एक्ट इस्ट नीती के एक दशक पूरे होने पर प्रधानमंत्री श्री नरेंडर मोदी आसियान नेताओं के साथ आसियान भारत व्यापक रनमीतिक साजेदारी की प्रगती की समीक्षा करने और सहयोग की भविश्य की दिशात्य करने के लिए शामिल हुए। प्रधानमंत्री की इस शिखर सम्मेलन में ये 11 भागीदारी थी।